खौल रहा है जो सीने में खौन वो हिंदुस्तान का है और बात नहीं जीने मनने की नशातिरंगे की शान का है मैं आज यहां देश वक्ति के नारे लगाने नहीं आया हूँ क्योंकि वो तो हम लगाते ही है हर दिन लेकिन आज वो बात कहने आया हूँ जो बहुत जरूरी है कि दुस्मन से तो सीमा ओपर जवान हमारे लड़ते है अरे दुस्मन से तो सीमा ओपर जवान हमारे लड़ते है पर घर के गद्दारों से कौन लड़े जो दोस्त बनके मिलते हैं। मैं बात कर रहा हूँ प्रश्टा चार की, जो इस देश को दीमक की द्रखोकला कर रहा है। हम अपने अधिकारों के लिए तो बोलते हैं कि हमें ये चाहिए, वो चाहिए, पर देश के गद्दारों के खिलाब, प्रश्टा चार के खिलाब हम चुप रहते हैं। हमारे अंदर देश बक्ती सिर्फ 15 अगस्त और 26 जन्वरी को ही दिखती है। हम तिरंगा पहराते हैं मगर ये भूल जाते हैं कि इसकी रक्षा ही हमारा धर्म है। इसका सम्मान ही देश बक्ती है और इस तिरंगे को सलामत हम कब रख पाएंगे। जब ब्रश्टा चार से मुक्त भारत होगा हमें लड़ने नहीं जाना है। नहीं सीने पर गोलिया खानी हैं क्योंकि ये काम तो हमारे जवान भाई कर रहे हैं। हमें तो सिर्फ आवाज बनना है एकता की भाईचारे की देश प्रेम की। वो लगा रहे है जान की बाजी हमें नाज है उन बलिदानों पे पर हमारा भी है फर्ज बनता के हम लड़े घर के कद्दारों से। भारत को अगर फिर से सोने की चिडिया बनाना है ना तो हमें आगे बढ़ना होगा। और देश का नाम उच्चा करना होगा अपना हक मांगने से पहले उसके काबिल बनना होगा। कुछ करके दिखाना होगा इस देश के लिए भारत मा के लिए कि एक ही क्वाईश इस दिल में है वतन मेरा आबाद रहे। मैं रहूं या ना रहूं पर ये तिरंगा मेरे बाद रहे। और ख्वाब इतना बस में देखो कपन तिरंगा हो मेरा। और मर जाओ तो मरने के बाद नाम मेरा तुम्हें याद रहे। नाम मेरा तुम्हें याद रहे। जैहिन वंदे मात्रम बारत माता के जैए